जैसे मैं हर्ट पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ मेरा यूट्यूब ओपन हो जा रहा है। इसके बाद जैसे मैं फिर फायर पे क्लिक करता हूँ तो मेरा इंस्टाग्राम यहाँ ओपन हो गया। और जो मैं फिर कस्टमाइज़ करके अपना GG Info जो कि चैनल का नेम लिखा हूँ तो इस पर क्लिक करते हैं यहाँ मेरा प्ले स्टोर ओपन हो जा रहा है। और आप भी लोग ऐसे अपने कोई भी Application को कस्टमाइज़ करके वहाँ नेम या फिर अपना इमोजी लगाना चाहते हैं तो video में बने रहिए। बहुत सारे Application को ढूँढने के बाद तब जाके मुझे Application मिला है। और ये video आप लोग कहीं भी स्किप नहीं कीजिएगा, नहीं तो आप लोग को समझने में दिक्कत हो सकता है। देखिए, सबसे पहले मैं इस Application को ओपन कर लेता हूँ। इस Application में मैं कुछ पहले से ऑलरेडी विजिट चूज़ किया हूँ तो यहाँ पे वो शो हो रहा है। और देखिए, आप लोग को न्यू है तो और आप लोग को चूज़ करना है तो कैसे आप चूज़ कर सकते हैं। Your visit का बगल में आप लोग को प्लस का icon मिल जाता है तो आप लोग को प्लस पे टैप कर देना है। और इस पर टैप करते ही आप लोग को लिखता है क्रिएट अ न्यू विजिट। तो आप लोग को इसका नीचे मिल जाता है टेक्स्ट का ऑप्शन। तो टेक्स्ट पे आप कुछ लिख भी सकते हैं, कोई नेम या फिर कुछ भी लिख सकते हैं, या फिर आप इमोजी चूज़ करना चाहें तो वो भी यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ से सबसे पहले एक इमोजी चूज़ कर लेता हूँ। और इमोजी चूज़ करते ही आप लोग को बोलता है यहाँ पे सेलेक्ट अ कलर। अगर आप यहाँ कोई टेक्स्ट चूज़ करते हैं तो आप यहाँ से इसका कलर change कर सकते हैं, जो चाहे आप वो कलर यहाँ पे रख सकते हैं। आप लोग को यहाँ बहुत सारा कलर मिल जाता है। और इसके नीचे आप लोग को मिल जाता है टेक्स्ट साइज। टेक्स्ट का साइज आप लोग को कितना रखना है, मतलब ज़्यादा मोटा रखना है, ज़्यादा बड़ा रखना है या फिर ज़्यादा छोटा रखना है, वो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग को यहाँ मिल जाता है टेक्स्ट स्टाइल। टेक्स्ट का स्टाइल मतलब फ्रंट का स्टाइल आप कैसे रखना चाहते हैं। यहाँ तो सिंपली आप लोग को नॉर्मली शो होता है और आप उसका change करके कुछ अट्रैक्टिव लिखना चाहते हैं तो यहाँ से आप लोग काफ़ी आराम से टैप करने के बाद वो हो जाएगा। और इसके बाद आप लोग को मिल जाता है यहाँ पे टेक्स्ट ग्रेविटी का ऑप्शन। किस एंगल में आप लोग को रखना है, जैसे कि इस साइड रखना है या फिर इस साइड या फिर अप में रखना है या फिर डाउन में रखना है, आपको जिस एंगल में रखना है आप वहाँ से ये चूज़ कर सकते हैं। और फिर यहाँ एक और ऑप्शन देता है जो कि टेक्स्ट शैडो, जो कि सबसे ज़्यादा आपके मतलब लेटर को वो अट्रैक्टिव बनाता है, बैकग्राउंड में एक शैडो दे देता है। और यहाँ पे शैडो का आप लोग को कलर भी चूज़ करने को बोलता है, जो कि आप कोई अलग कलर अगर चूज़ करना चाहते तो वो भी आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद आप लोग को फिर देखिए यहाँ पे सेलेक्ट और कलर का ऑप्शन मिलता है। तो ये कलर जो है यहाँ पे आप लोग को ये बोलता है कि बैकग्राउंड में आप लोग को कौन कलर रखना है, वाइट, ब्लैक, ग्रे, रेड या फिर ब्लू, कोई भी कलर आप लोग को रखना है बैकग्राउंड में। तो मैं तो यही बोलूँगा कि आप लोग ट्रांसपेरेंट रखिए, क्योंकि ट्रांसपेरेंट रखने पे बैकग्राउंड में आप लोग का कोई कलर मतलब नहीं दिखेगा। नॉर्मली आप लोग का जो स्क्रीन रहता है वो रहेगा और एक बस इमोजी या फिर कोई लेटर लिखे हैं वही दिखेगा। तो यहाँ से मैं ट्रांसपेरेंट को चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे फिर विडिज आउटलाइन बोलता है। तो आउटलाइन पे आप जैसे टैप करेंगे तो इसका आउटलाइन में एक आउटलाइन बना देता है सर्कल में, और इमोजी मतलब या फिर कोई लेटर लिखे तो उसको बीच में डाल देता है, जो कि दिखने में अच्छा नहीं लगता है। तो इसको मैं यहाँ से ऑफ कर देता हूँ। फिर आप लोग को यहाँ बोलता है सिलेक्ट अ क्लिक एक्शन, मतलब आप लोग यहाँ पे क्या लगाना चाहते हैं, कोई Application जैसे कि वाईफाई ऑन हो या फिर do not disturb या बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। उसके नीचे आप लोग को आता है Application.
यहाँ पे देखिए लाइन बाय लाइन कोई भी आप लोग को एक Application चूज़ कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ से एक चूज़ कर लेता हूँ, वेयर इज़ माई ट्रेन को चूज़ कर लेता हूँ। और उसके बाद आप लोग को यहाँ करना है फिर ओके पे क्लिक। क्लिक करते देखिए आप लोग का यहाँ चूज़ हो गया। फिर आप लोग को आ जाना है यहाँ से बैक, और बैक आने के बाद आप लोग को अपने वॉलपेपर पे टैप करना है और यहाँ पे आप लोग को विजिट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो विजिट पे टैप करने के बाद आप लोग को इस Application पे क्लिक करके फिर आप लोग को अपने विजिट पे लेते आना है। और इसको लाने के बाद देखिए आप लोग को चूज़ करने को बोलेगा, तो जैसे कि मैं ये इमोजी को चूज़ किया था तो इस पर जैसे मैं टैप करता हूँ तो देखिए मेरा यहाँ चूज़ हो गया। और इस पर टैप करने के बाद देखिए अब मेरा वेयर इज़ माई ट्रेन भी ओपन हो गया। और देखिए इस Application का नेम क्या है ये मैं आप लोग को सबसे पहले बता देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले इसके लिए आप लोग को अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आने के बाद आप लोग को सर्च करना है एनी टेक्स्ट विडीज, और ये सर्च करते ही Application आप लोग को फर्स्ट में मिल जाएगा। और इस Application का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप इस Application के थ्रू काफ़ी आसानी से अपने कोई भी Application को, कोई भी ऐप को कस्टमाइज कर सकते हैं, जो कि कोई इमोजी या फिर कोई टेक्स्ट में, जो कि दिखने में काफ़ी अट्रैक्टिव भी लगता है। तो हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नए वीडियो में।